Friends and Respective Teachers, मैं चीननु अगरवाद Math Mistress, सरकारी High School दपर, S.E.S. ना गरतो। बच्चो आज आपा आपने 10th क्लास दा इकदी आए दी रिवीजन करांगे। तुसी ये चीतर देखके दास सकते होगे केड़िया दी आए दी आपर रिवीजन करनी है। हाँ जी, आपा आज करागे आंक गनितिक लडिया अर्थिमेटिक प्रोग्रेशन। बच्चेवन थोड़े संबर दे टेस्ट आनवाले है, पेपर आनवाले है। इस थो नू कुछ भ्यास दिप्ते गई अन जो कि पिछले जुलाई दे टेस्ट चुभी आये सी, तो ओहो टेस्ट दा थो नू 10%, 2% अंक आंगे प्रेशन आंगे उन्ना विच्चो, आते जो थोड़े नमास लेबस से स्टमबर वाला उस थोड़े 10% दा पेपर आएगा। तो टीचरा ने अभ्यास थो नू करवाया होएगा, तो इस करकी में इसनों ज्यादा डिटेल वीच नहीं समझा मांगे, सिरफ आप आपने पेपराच आन वाले अभ्यास दे कोश्चना दी इस वीच दुरहाई करांगे। तो पहला आप फटाफट इक वाले देख लिए कि अंक गरिंतिक लड़ी क्या हुन दिया, अंक गरिंतिक लड़ी संख्यामवादी कजी ही सूची है, जिस वीच हरे एक पद, पहले पद तो बिना आपने तो पिछले पद वीच एक निश्चित संख्या जोड के प्रापत अंक गरिंतिक लड़ी है, इस वीच देखो पहला पद आपकुछ भी ले आलिया, दो, उस वीच अग्ये दो-दो अंक जोड जोड के, दो जोड चार, फिर अग्ये दो जोड छे, दो जोड आठ, इस तरह आपकोई निश्चित संख्या जोड के अग्य-अग्ये वद्द र तो इधे वीच अपने कोल पेले 2ंक का अदाजी अपना अंतर लेए, 4-2, किनना आग्ये अपने कोल? 2, जेकर एक अपने कोल अंक गरिंतिक दित्ती होई है, या कोई भी लड़ी है जो अंक गरिंतिक है, ता उस ती एक निश्चित संख्या, दा एक सांजा अंतर हुनदा है उसनों असी D आख दे हाँ, फिर है सांजा अंततना आत्मा करिना आत्म या सीफर हो सकदा है, जेड़ी भी अपने कोल कोई भी अंक नितिक लड़ी वी दित्ती हो एगी उसता जेकर आपा सांजा अंत निकालिये, ता हो अपने कोल नेगिटिव भी हो सकदा है, पोस्टिव भी हो सकदा है, आते 0 भी हो सकदा है, अंक गनितिक लड़ी दे पहले पदनों सी A आख दे हाँ, देखो जेड़ी अपर अंक नितिक लड़ी दे ही है, दो, चार, छे, आठ अते चल रही है, इस विच जो पहला पद है, पहला अंक है उसनों अपना A देनाल लिख दे हाँ, तो इस तना है, यहीं अपना अंक नितिक लड़ी क्या हूं दिया हो, फटा-फट दुरहाई देख लिए, अग्यी अपने को है, A P दा N वापद अर्थे N पदा दा जोडफल, बच्चियों कोई भी स्वाल करन लग्या अपनू उसते फॉर्मूले याद होने चाहिए हन, ए कि में बनाने है तुस्सी पेलना देख चुक्के हो, पेलना यह लक्षरा वीचे तो नुए ना दे फॉर्मूले बनाने स्खाए सी, तो अपने देविचे सिरफ फॉर्मूले याद करांगे ते उसनों याद करांगे, A P दा आपने कोल आम रूफ है A, A प्लस D, A प्लस 2D, A A प्लस 3D and so on, तो बच्चों देविचे अपने निकालना हुंदा सीख N मा पद, तो N मा पद निकालना दा आपने कोल फॉर्मूला है, A N बराबर A प्लस N माइनस 1 इन्टू D, बच्चों यह फॉर्मूले न दूसी अपने कॉप्पी ते नौट करलो, वैसन में नूँ उमी फॉर्मूला यूस हुंदा है, तो N वा पद पता करना दा फॉर्मूला है अपने को, A N बराबर A प्लस N माइनस 1 इन्टू D, उससे तना अपने को लेथे होर स्वाल लविचे N पदा दा जोड़ फॉल पता करना दा इस्वाल हांगे, तो N पदा दा जोड़ फॉल निकालन चाहिए, वो 10 है, V है, T है, 40 है, जिन्या रखमादा, जिन्ने पदा दा आपने जोड़ फॉल निकालना है, वो अपने को, N है, तो जोड़ फॉल निकालना दा सुत्तर है, अपने को, S N बराबर, N बटे 2, ब्रैकेट, 2A प्लस N माइनस 1 इन्टू D, ब्रैकेट 1, तो बच् आपने को, जोड़ फॉल निकालना दा फॉर्मूला होर भी हुन्दा है, जेकर अपने को, लास्ट रखम, लास्ट पद पता होवे, तो ये फॉर्मूला है, S N बराबर, N बटे 2, ब्रैकेट, A प्लस L, एथे बच्चों अपने को, पहला पद हुन्दा है, आते L अपने को, लास्ट अंतिम पद, तो जेकर अपने को, किसी स्वाल वीच अपनू लास्ट पद रित्ता होवे, तो अपने उत्थे ये वाला फॉर्मूला दगाना है, तो अपने फट फटे फॉर्मूला देख लेए है, हुन अपने अभ्यास्ते प्रश्नादी धुराई कर देहां, जो कि अपने पेपर वीच आनगे, तो इनना बेपराच स्तंबर दे पेपरा वीच तो अनुईस्ता चार नंबर दा एक कोश्चन आएगा, पेला कोश्चन है, पता करो कि दित्ती लड़ी, आंक गनितिक लड़ी है कि नहीं, एक कोश्चन थोटा एक्सरसाइज 5.1 दा चोथे क कोश्चन वीच्चों लित्ता गया है, पता करो कि दित्ती लड़ी, आंक गनितिक लड़ी है कि नहीं, बच्च्यों अपने को ले थीक लड़ी दित्ती होई है, 2, 4, 8, अति 16 and so on, चल्ली जा रही है, लड़ी दा मतलब है जो रुकदी नहीं है, चल्ली जा रही है, तो इस अपने दसना है कि यहीं आंक गनितिक लड़ी है कि नहीं है, बच्च्यों कोई भी लड़ी इस तरा ली जो चल्ली जा रही होवें, आंक गनितिक लड़ी नहीं हुंदी, लड़ी हुंदी है पर आंक गनितिक लड़ी है कि नहीं, यहीं अपने पता करांगे, तो अपने को पहली रखम जो हुं दिया उसनूं अप्पा A1 पहला बद लिख दिया, दूसरी रखम नूं A2, A3, A4 इस तरह चली जा रहे हैं, तो अप्पाने A पता करन लिखी के अंकर गरिंतिक लड़ी है के नहीं, इनना दा अंतर पता करांगे, तो पहला अप्पा A2 चो A1 पता कर दिय हां, A2 चो A1 माइनस किता था, 4 माइनस दो बराबर 2 आ गया, पहला आपा पहले दो अंकर दा अंतर पता किता फिर अप्पा अगले दो अंकर दा अंतर पता करना है, तो हुन आपा निकालांगे A3 माइनस A2, A3 या 8, 8 माइनस 4 अपने कोल कटाओ करके आ गया, 4, बच्चों देखो पेला आपा दो अंका दा अंतर किता ता आया दो फिर अंतर किता ता आया चार तो दोना दा अंतर सेम नहीं है जे इनना दा अंतर सेम नहीं है ताहे अंक गरिंतिक लड़ी नहीं होवेगी तो इस तरह इस चप पा अंके लिखांगे कि इस वीच अंतर समा नहीं है इस लई लड़ी अंक गृतिक लड़ी नहीं है तो क्या कि ता बच्चों अंक गृतिक लड़ी पता कर ली दो दो अंका नू लाया कि उन्ना दा अंतर निकाल लिया जेकर अंतर सेम है तो अंक्रिंतिक लड़ी होवेगी, जेकर अंतर सेम नहीं है तो अंक्रिंतिक लड़ी नहीं होवेगी चलो इस से नालद एक खोर्स वाल करिए, इस भी अपने कोल एक पहला पद है A1, A2, A3, A4 इस से तरह अगले दो अंक्रिंतिक लड़ी देए अपने कुछ पदे दित्ते होई हैं, तो क्या करना सी अपने कोल माइनस 6, उस चो अपने माइनस करना है माइनस 10 तो माइनस 10 नों मैं ब्रैकेट चपा लिया, माइनस माइनस बन गया थे प्लस, तो माइनस 6 प्लस 10 ब्राबबर आगया अपने को 4 इससे तरह अगले दों अंकाद अपने अंतरफ पता करना है, a3-a2 इसनों माइनस करने अपने तीसरी रकम है, माइनस 2, फी माइनस ना निशान फोर्मुले वाला, उस चो माइनस करने है, a2 यानिके माइनस 6 क्यूंकि माईनस वाली रखन में आप माईनस वाली रखन में मिश्यां ब्रेकट चिलिखनांगे तहां कि आपनों कोई भी confusion ना हुवे माईनस माईनस टो माईनस माईनस कि पॉल से तो 6 चो 2 माईनस कित्ती आ गया? 4 देखो बंचो जेकर अंत रसे माजे एतना पांगई हाल करांगे, ज्य अंत रसेध मी नाए त़ आपनका स्वाल उत्थी- खतम हो जाएगा जिम्हे अपभागा स्वाल स्वाल कितता सी. हुँने थे क्योंकि पहले दो संख्या माज अपने कोल अंतर से मा रहा है तो अपपा एक खोर अंतर करांगे अपने कोल आ गया है चार तो बच्चों देखो एदे वीच अपने कोल जदो अपपा तिनवारी माइनस किती है तो अंतर किन्ना आ रहा है बिल्कुल सही चार इनने वीच अंतर समान है जेकर अंतर समान होवेता है आंक गनितिक लड़ी है चलो अग्गे अपपा निक स्वाल हल कर देहां सब तो पहलना क्या करना सी A2 माइनस A1 दूसरी रकम चो पहली रकम माइनस करनी है दो A चो अपपा पहली रकम A माइनस किती है तो दो A चो A माइनस किता आ अपने को A फिर अपपा इसे तरह A3 माइनस A2 तीसरे पद चो दूस आप अध माइनस करना है तो आजाएगा 3A माइनस 2A, 3 चो दो माइनस किते 1A, 1A अपा A ही लिख दागे, क्योंकि अंतर समाना आ रहा है, इस करके आपा एक next हो चलनाँगे, A4 माइनस A3, A4 अपने को 4A, A3 अपने को 3A, 4A चो तिन A माइनस किते आपने को लागया A, तो बच्चों ना विच देखो क्या A, अंतर सेम आ रहा है, तो अपा लिख दाँगे, अंतर समान है, इस लई यह आंक गनितिक लड़ी है, इस लई यह लड़ी, जो अपनू लड़ी दित्ती है, A, P है यह अंक गनितिक लड़ी है, अपने को लड़ी दित्ती हुई है, एक गनितिक लड़ी क्या होंदा है, तो अंक गनितिक लड़ी दा अपने पेला पाथ आते सांजांतर पता करना है, अपने को एक लड़ी दित्ती हुई है, 3, 1, माइनस 1, माइनस 3, and so on, तो इस आपने इसना पेला प्त बता करना है, पेला प्त हमिशां लड़ी दा पेला अक्षर हुएगा, उसनों आपने को लड़ी दा टीनोड गरने हा, A नार, पेला पत यानिके A होंदा है, सांजा अंतर यानिके D हो वेगा, तो A अपने को लहा गया 3, जो भी लड़ीद अपने को पेला अक्षर होंदा है, पेला अंक होंदा है, पेला पध होंदा है, उसनों अपा small a ना डिनोट कर दें हा, यानिके पेला पध आगया अपने को 3, इसले सांजा अंतर नों अपा small d न कम माइनस करके, A2 चो A1 दूसरे पद चो पहला पद माइनस करना है, तो दूसरा पद है एक माइनस 3, तो माइनस करके आगया माइनस 2, बच्चो छोटा जा स्वाल है, एथो नू फाइनल पेपरा ची इस तरह आंदा एक नमबर दा स्वाल आएका, अगेस से तना अपने को लड़ी है 0.6, 1.7, 2.8, 3.9 and so on, तो बच्चो इस एक इनना आगया, लड़ी दा पहला पद 0.6, ते अपने को लिस्ता अंतर कि पहला पद माइनस कारके, दूसरा पद दा है 1.7, माइनस 0.6, 1.7, 0.6 माइनस किता, ता आगया अपने को ल 1.1, बच्चो दिश्मल्ला वाली माइनस सनु अच्छी तरह आंधी होएगी, इस कारके आपद स्वाल कारके नहीं दिखांगे, इस दना एक खोर्स वाल अपने को बटे विच पिन वाला, 1 बटे तिन, 5 बटे तिन, 9 बटे तिन, 13 बटे तिन and so on. तो जेकर अपने इस्ता पहला पद देखना होए, पहला पद है A, तो पहला पद कीन ना आएगा थो नुपता लग गया होना हुनना? हांजी very good, पहला पद है 1 बटे तिन, लडिदा पहलां उसे तना D अपने कोल क्या होएगा? दूसरे पद विच्चों पहला पद माइनस करके, यानिके दूसरी रगम 5 बटे 3, उस चो अपने कोल पहला माइनस करना 1 बटे 3, तो उने थे माइनस करना लिए अपने कोल पिन्ना वाली माइनस सारा नू करनी आंधी है, तो माइनस करा अपने अगले कोश्चिन ते जानने हाँ, उस AP दे पहले चार पद पता करो, जीस्ता पहला पद 4 अथे सांजा अंतर माइनस 3 होवे, जीस्ता पहला पद, पहला पद याने के A, A अपने कोल दिता है, 4, आथे सांजा अंतर, सांजा अंतर नूँ अपने स्मोल डी लिखने हा, तो d, स्मोल डी अपने अंतर दिता है, माइनस 3, इना नू लेके अपने एक AP बनानी है, चलो देखिए उना आपकी में अपना अन्या, A ब्राबर 4, D ब्राबर माइनस 3 आपका लिख लिया, तो पहला पद याने के A ही होंदा है, तो मैं पहला पद A1 लिख लिया, 4, फिर अपने कोल दूसरा पद आएगा A2, पहली रगम से पहले पद चे D प्लस करके, तो आपका A1 प्लस D लिख लिया, A1 अपने कोल आया सी 4, उसच D, D मतलब अंतर प्लस करता माइनस 3, तो आगया 4 माइनस 3 ब्राबर 1, यानि के A2 आगया आपने को 1, दूसरा पद आगया 1, इससे तरह तीसरा पद निकालना लिए अपने दूसरे पद विच D प्लस करना है, तो तीसरा पद आजाएगा A2 प्लस D, A2 दा अंसर अपने कोल आया सी 1, उसता मूल पर ता 1, ते D अपने कोल आगया माइनस 3, इसनों हल करके आजाएगा 1 माइनस 3 ब्राबर माइनस 2, इससे तरह अपने चोथा पद निकालना है A4, A4 आएगा अगला पद यानिके A3 विच D जमा करके, A10 आया सी अपने कोल माइनस 2, उससे अपने कोल प्लस करना है D यानिके अंतर माइनस 3, एथे प्लस माइनस माइनस आजाएगा, तो माइनस 2 और माइनस 3 आगया अपने कोल माइनस 5, इस तरह बच्चो A1 आपने कोल 4 है, A2 1, A3 माइनस 2, A4 माइनस 5, तो अपने कोल एक लिकेडी बन गिया A P, 4, 1, माइनस तो, आटे, माइनस पंज, हुना आपा इससे तरहांदा एक स्वाल खुद हल करके देखने हां, अपने कोल A है, पहला पद है, माइनस एक, आते D है, अंतर है, सांजा, अंतर इक बटे, 2, तो इसे अपने पहला पद निकालना A1, A1 अपने क क्या होएगा, A ही हुन्दा है, माइनस एक, तो A2 निकालनली क्या करना है, पेले पद विच, A1 विच, D अंतर नू जमा कर देना, तो A1 अपने कोल आया, C माइनस एक, इस विच अपने क्या करना है, अंतर किन्न अपने कोल, एक बटे, 2, एक बटे, 2 नू प्लस कर देना है, ये थी अपने कोल गुत्तम आ जाएगा 2, तो इसनों हल कारके अपने कोल आएगा minus 1 वटे 2, बच्चे अलों गुत्तम वाली plus minus तुसी 10 मी क्लास्च होगे, अच्छी तरह आंधी होएगी, तो इसनों हल कारके अपने कोल आगया minus 1 वटे 2, उस्ते तरह जेकरा पद पता करना है तो तीसरा पद आएगा इसते दूसरे पद विच अंतर नू जमा करके, तो दूसरा पद आया सी अपने कोल minus 1 वटे 2, उस्ते अपने अंतर नू प्लस किता 1 वटे 2, इसनों हल कारके लगुत्तम आ गया 2, minus 1 plus 1, minus 1 plus 1 का गया 0, 0 वटे 2, तो एदा अंसर आ गया 0, उस्ते तर आपने कोल A4 है, तीसरे पद विच D, जमा करके, तीसरा पद आया 0, 0 ची इक बटे 2, अंतर नू प्लस करना है, तो एदा आ जाएगा 1 वटे 2, इसतना आपने कोल एक लड़ी बन गिया, जिस्ता की पेलाक्षर है, minus 1, दूसरा पद है, minus 1 बटे 2, तीसरा पद है 0, चोथा प पद है, इक बटे 2, इसतना आप इसनू अग्यहोर वदा सकते हैं, तो बच्चियों जितकर आपनो पहला पद अते सांजा अंतर दिपता होए, तना आप कोल एक लड़ी इसतना बना सकते हैं, इसतना आप अंक गियित लड़ी अग्गे वदा सकते हैं चला हुन आप आगले एक कोश्ण द चल लिए, अगला कोश्ण आपने कोल A P दित्ती हुए एक 2, 7, 12 and so, दा दस्मा पद पता करो, हुन दस्मा पद पता करंद आपने सुत्तर पड़िया सी A N ब्राबर A प्लस N माइनस 1 D, तो कोई वी स्वाल करन लगए, पिलना बच्ची लिखांगे A, A अपने कोल है पहली रकम, पहला पत, तो लिखांगे D, D ये सांजा अंतर है, सांजा अंतर की में निकालना है, दूसरे पद चोंपेला पत माइनस करके, हमेशा बच्ची आप पैद विच्च पैला पत माइनस करांगे, तो 7 माइनस तो पराबर आगे आपने पढ़ने को 5 तो इस द बार को ऻूंँ दसमा पद पता करना है तो पद पता करन दा सुतर आपने को है N क्योंकि दसमा पद पता करना N 10 हो गया लाची पद पता करन अपने कोल 2, n दा मुल है 10, d दा मुल है 5, जो जो कुछ अपनु पता है वो अपने फार्मुलेच पर ही जावांगे, तो इस तरह अपने कोल आ जाएगा, a 10 ब्राबर है, 2 जमा 10 माइनस 1 इन्टू 5, इसमों अग्गे हल करके अपने कोस्चिन दा अंसर आ जाएगा, हल की में करना अपने परेकेट हल करनी है, 10 माइनस 1 का अपने कोल आ जाएगा, 9, फिर अपने प्लस ते गुना चो परेना गुना करनी है, 9, 5, 5, तो इस तरह आ जाएगा, 2 जमा पनताली ब्राबर, 7, तो जो अपने दित्ती होई या, एपी, उसता दसमा पत किनना होएगा, 47 सायवन यानिके संताली, तो इस वीच अपने कोल सिर्फ अपनो सुत्तर पता होना चाएदा है, जेकर अपनों सुत्तर याद होएगा, तो अपना कोश्चन निकालन चापनों बहुत असान्नी होएगा, आपको फटा-फट कोश्चन निकाल सकते हैं, अग्गी अपने कोल आ दस है तो मैं थे लिखता है आपने को A ब्राबर जो कुछ पेलना दित्ता होए अंसर चोनू हल लवी चोनू लिख लो पेलना A ब्राबर है दस D ब्राबर आपने को माइनस ती तीवा पद पता करना यानि के N आ जाएगा T उस्तो बाद आपने फॉर्मूला लगाना है क्योंकि पद पता करना है पद पता करना फॉर्मूला है A N ब्राबर A प्लस N माइनस 1 इन्टू D तो बच्यों था नू क्या से जो कुछ पेलना दिपता हुंता है उन्टू लिख लिया उस्तो बाद फॉर्मूले विचे इन्टा मूल परना है अपने A O में लिखता N अपने को है T A अपने पता है 10 A दा मूल हो गया 10 N अपने को है T N दा मूल परता T D माइनस 1 D दा मूल है माइनस 3 चला हुन आपा इसनों हल कर दे हाँ इसनों हल करके अपने कोल के आ जाएगा 10 नों आमे लिखता T दा अपने कोल के आ गया 99 गुना माइनस 3 आ जाएगा 10 क्योंकि यह थे प्लस माइनस है तो माइनस बन गया 99 गुना करनी है गुना करके किनना जाएगा 87 उस्तों बार अपने कोल फिर प्लस माइनस माइनस तासी विच दास माइनस किते 37 क्योंकि बड़ी रख माइनस तिया इस करके माइनस सा निशान आएगा तो इस तना अपने कोल तीवा पर्द किनना हो गया माइनस 37 जी में अपा पिछला कोश्चन किता सी, ये भी उससे नालता ही कोश्चन सी, तो बच्चो अपना अगला कोश्चन है, इक का अपन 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 एपी दित्ती है, तिन, आठ, तेरा, अठारा, इस ता किन्वा पद अठात्तर है, हुन अपन ने पता करना है, जी में कि अपने को पेला पद A1, 3 है, A2, 8 है, A3, 13 है, A4, 18 है, तो इस तरह चलदे-चलदे किन्वा पद, यानिके A N पता करना है, किन्वा पद 78 है, एथोड़ी एक्ससाइज 5.12, कोश्चन नमबर 4 है, तो इस अपनों सब्तों पेलना उससे तर हमेशा A लिखनी है, पेला पद लिखना है, 3, फिर अपने कोल 8-3 ना गया, 5, फिर अपने कोल A आ गया, 78, तो इस तरह हुना आपने किन्वा पद पते करना है, तो मैं अपर लिखे थोंगे दुस्यासी किन्वा पद यानिके A N तो इत्थी अपने कोल A N दा सुत्त लगावांगे A N ब्राबबर A प्लस N माइनस 1 D तो बच्चियों तुम दुस्यासी फॉर्मूलेच जो जो कुछ अपनु पता है उसता मुल परी जाना है तो इस अपनु A N पता है 78 ओपार दांगे A दा मुल पता अपनु 3 N अपने पता करनी है D दा मुल अपनु पता है 5 तो सारा कुछ पर अंतो बार पहलना 3 प्लस ता उदर जाके माइनस हो जाएगा इसनों माइनस करनी है अपने कौल आगया 55 फिर 5 जो गुना चाहे हो बटे चाह जाएगा 55 बटे 5 करके अपने कौल आगया पा करके 15 उसतो बार जड़ा माइनस ता आनना दूसरी साइट ते प्लस हो जाएगा सोना तो बच्चों इस स्वाल चभी अपनों एन यानिके अन्वा पद दा फॉर्मूला लगा के उस चाह अपने सिरफ मूल पर यह है जिस्ते नाल अपन पता लगया कि 78 इस दित्ती होई लड़ी दा किन्वा पद है ओ इसता सोनमा पद है इसे दना अपने कोल है सत तेरा उन्य ए सोन दोसो पांज दे किन्ने पद्धहन होई ऐस तो उसे तरह आपने कोल एवानना गया सत एटू आगया तेरा एथ्री आगया उन्नी चल्दे चल्दे किन्वा पद्ध है एएन तो जी मिए अपा पिछला स्वाल किता सी से मुझसे तरह दस्वाल है है तो इस अपने कोल ए है सत डी हुंदा है दूसरी रखम चो पहली रखम म माइनस कारके अपने कोल आ जाएगा 6 तो अपने कोल लास्ट पद्ध है 205 इस भी अपा पता करना है कि किन्ने पद्ध है यानि कि अपने अन पता करना है तो एथ्थे भी अपने कोल अन है तो अपने अन दा सुत्तर लगा मांगे A प्लस N माइनस 1 इंटू D तो बच्च जी में पिछला स्वाम सी सेम उससे तरादा है इस चापाने एंदा मुलपार देना है एदा मुलपार ना है आते डी दा मुलपार के उसनों हल करकी एंदा अंसर निकाल देना है यह बच्चों तुसी अपने खुद हल करके देखियो क्यों कि पिछला स्वाल अपना इससे तरादा यहां, 100, 101, 102, 103, इस तरह चल्दी जा रही है, तो लाज ट्रा कम अपने को लुंदी है, 900 नडिन में, तो अपा एनना विच्छो देखना है कि उसे 54 पागयोग किन्या हन, तो पहलना तुसी बच्च्यों 100 नु al देखना है, 87 पागयोग है, 100,uates चल्दी जा रही है, नई वंडिन जान्दी, इस तरह 101 पूरी पूरी वंडिन जा रही है एवी नहीं वंडी जारी, इस तरह जेडी पेली पूरी वंडी जारी हो है कि अपने कोल 105, 102 वी नहीं जाएगा, 103 वी नहीं, 104 वी नहीं, 105 जाएगा साथ दे पहाडे ते, उस्तो बाद अप्पा देविचे साथ साथ प्लस करके एही लड़ी बना दांगे, उससे तरह लास्ट वी चो अपने को रकम होएगी, 94 में, जो की साथ दे पहाडे ते जानती है, इस तरह अपने को लड़ी त्यार होगी है, तो बच्चे जो भी अपने को लड़ी बना दिया, आप पहला उस्ता ए निकालना है, पहला पद लिखना है, फिर उस्ता अंतर दूसरे पद चो पहला पद माइनस करके उस्ता सांजानता लिखना है, हुन इस चापने को लास्ट रकम है, लास्ट पद अंतिम पद है 900 चरण में, तो अप लिखता, हुन फिर इस वीच अपने को ल, ए यह अंदा सुत्तर लगेगा, यह फिर बिल्कूर उस्ते तरहादा स्वाल बन गया है, जो क अपने को पिछले दोस्वाल सी, बस इदेवी चिक फरक्या सी, अपने लड़ी खुद सोच के बना रही सी, जो कि सातना पाग जोग वाली तिन अंका वाली संख्या निकालनी सी, तो अप अथे ए अंदा सुत्तर लगाता, ए अन बराबर, ए प्लस एन माइनस वान इंटू इस चापा ए अन दा मुल पर आंगे, ए दा मुल पर आंगे, डी दा मुल पर आंगे, किन्या संख्या वाहन यानि कि अपने थे एन पता करना है, तो जो जो मुल पता आप आओ पारता, परंते अपने कोल इक सो पांच दूर जाके माइनस हो जाएगा, माइनस करंते अपने क आग्या 80889 इस विच अपने को साथ बटे चली जाएगी बटे जानते नूँ पाग करके आगे 107 ते एक को अधर जाके प्लस हो जाएगी प्लस करनते अन्न दा मुल्ला आग्या आपने को ले 108 यानि के तिन नंका वालिया साथ ना पाग योग रखमा कि नियाहान को ले 108 आगे होनगी अपने कोल 2 एक पी दिटिया माइनस एंटी माइनस ते टी माइनस उनथी एंडस और बारा पदा दा जोड़फल पता करो बच्चे अपने को लेफ्टे जोड़फल पता करना है जोड़फल लिए अपने एस सांदा सुट्थ लगाना है तो हमेशा एक लड़ी दित्ती हुम दिया तो लड़ी विच अपा ए लिखांगे पहला पद फिर D निकाल लांगे उसता सांजांतर ए दुसी उन पिछले कुछ स्वाल आजकार करके देख लिया है कि A और D क्या हुंता है हुने थे बार मां 12 पदा दा जोड़ फल देखना याने के N आगे अपने को 12 तो थे पर जोड़ फल दा सुट्त लगा मांगे S प्राबर N बटे 2 ब्रेकेट 2A प्लस N माइनस 1 इंटू D ब्रेकेट 5 ए फॉर्मुला अच्छी तरह याद कर लियो फॉर्मुला याद कर लिए वह consumeड़ अस तो वा स्वाल अपने मुल पर नहां N दा मुल अपने कोझ 10 E दा मुल अपने कोझ माइनस सेंती D मूल है 4 अपनू सारे रकमादे मुल पता है सिरफ अपार के उसमों हल करना है तो चलुँ अपने कोल ऐन न सी 12 हुन अपने दे मूल पर देया अन वारा बारा बटे दो दो गुना ए अपने कोल माइनस सेंती उसता मूल पर था फिर ऐन न सी अपने कोल क्योंकि 12 पद सी, ता 12 लिखना सी, 12 माइनस 1, आते 10 अंतर है 4, इसनों हल करना ली मैंने क्या करना है, जो गुनावाल यह रख मेंना नों गुना कर देना अपस्च, इते ब्रैकेट नों हल कर देना, तो इस तना अपने कोल आ जाएगा, 12 नपा करके आगया 6, 2 नों सेंती ना गुना करके आगया, माइनस चो हत्तर, 12 चो इक माइनस करके आगया, 11 गुना 4, इसनों अग्ये हल करनती अपने कोल आ जाएगा, S ब्राबर माइनस 180, इससे तना अगले कोश्चन चाहिए, जोड़ पोल पता करना है, लड़िया अपने कोल माइनस 5, जमा माइनस 8, जमा माइनस 11, जमा एन चल दे होई, लास्ट रकम है, माइनस 203, इतो डिये अक्सरसाइज 5.3 दा कोश्चन नमबर 4 है, इस अपने कोल, एक इनना है, माइनस 5, दी है, माइनस 3, आते हिलास्ट रकम है, माइनस 203. तो फेलना इस भीच अपने को लास्ट रकम है, तो अपा एन है, एन्ग पॉर्मूला लगा माँगे, en दे फॉर्मूले इह हुन तो नूपर न विल्कूल आनदा है, इसनू परके, इसनू हल करके, अपने कोल n आ गया, 76, यह आप आप इछले स्वाल नजकिता सीज करके ज्यादा डिटेल्स नहीं करांगे इसनों तुसी हल करके देख लेना अपने निकालना क्या सीज जोड़ फल तो मैं जोड़ फल दा सुत्तर लगा लिया न बटे दो ब्रैकेट्स ए प्लस एल क्यूंकि अपनों यह थे लास्ट फ्रकम पत्त होँए तु आपन अवह थे सुत्ततर लगा मगे तो ए आन मतलब लास्ट चांवी होंदी या तो एल लागे अपने क्ल माइनस दो सो ती ए केणदा मूल अपन इकालने अच्छी अत्तर अपन पता माइनस पन्च एल अपनप पता-2-2 सो ती एनना तिन्ना दा म तो दी एक्सराइज 5.3 दे कोश्चिन 13 में दा स्वाल है आठ दे पहले 15 गुण जादा योगफल पता करो तो पहले 15 गुण जादा होगी अपने कोल आठ दी अपने कोल लिख लिए 8 16 चोवी एंड सो उन चल ली जान्द है हमेशा अपने क्या निकालना है ए निकालना पहले दी निकालना है क्योंकि एन अपने कोल 15 गुण जाद जोड़ फल निकालना है से अपने कोल सुत्तर आजाएगा एन बटे दो 2A प्लस N-1 इंटू दी सिरफ अपने कोल मुलपार के इसनू हल करना है हल करके अपने कोल इसनू आजाएगा 960 बस इस विच्छ था नू परी ल टांक संख्यां मादा जोड़ पता करना है जीरो तो पंजादे विच का टांक संख्यां हो गया एक तीन पंज एंड सो ओन 49 तो हमेशा अपना पहली रखम निखनी है ए सांजा अंतर डी यानिके तीन माइनस सीख्का गया दो हुनिश्च अपने को लास्ट रखम पता है 49 तो पिलना लास्ट रखम 49 एंदा सुत्तर लगा के अपना न निकाल लांगे फिर एस से अंदा सुत्तर आजागा एन बटे दो क्योंकि ये थे लास्ट रखम पता है ए प्लस एल ए लगा के आपाई इसनू हल करके इसनू स्वालनू पूरा करदंगे तो बच्चव स्थना कुछ स्वाल हो भी है जो के तुसी हल कार लेने हैं करके वुख सो देखके अपने किताब शो देखके इस तना फेको चुन कुशन तुसी कुतापबातों स्मेर चुन पूरा कर लें हैं इस पाद स्स्वाइनल तो नुम पूरा पॉर। चोट कौस्चन एक फशीन आएगा थए चार नमबर वाला कूस्चन आएगा इस ते सुच्छा उच्छ झाल झाल